दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका सामान्य अध्ययन की इस स्पेशल सीरीज में जो रात आठ बजे प्रतिदिन आती है। अभी इतिहास भूगोल इसमें चल रहा है, प्लेलिस्ट में हमने बना दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तमाम लिंक हैं, आप जुड़ करके हमारी वीडियो और पीडीएफ का लाभ ले सकते हैं। तो आज का दिन आपका यूपी पीसीएस 2018 की प्रतीक्षा में बीता। मुझे यह जानकारी थी कि आज परिणाम आने वाला है और बहुत ही विश्वस्त सूत्र ने बताया था, मैंने अपडेट भी किया था कि आज परिणाम आ सकता है, लेकिन कुछ टेक्निकलिटीज़ की वजह से यह परिणाम आज नहीं घोषित हो सका और इसमें थोड़ा सा लेट हो सकता है। उसका कारण जो बताया गया, दो कारण बताए गए, दोनों कारण ही आपको मैं बता देता हूँ। पहला जो पता चला कि कुछ लोग जो है और ऐड किए जाएंगे, कुछ स्पेशल पोस्ट हैं जिसमें लोग क्वालिफाई नहीं हो पा रहे थे उस मात्रा में जिस लिए लेना है, तो उस, उस पोस्ट को फिल करने के लिए कुछ और लोग क्वालिफाई कराए जाएंगे जो एक दो नंबर से रह गए थे। इसके अलावा कुछ कैटेगरी में भी दिक्कत आ रही थी कि जितने लोग होने चाहिए उतने नहीं आ पा रहे थे, तो जो किनारे हैं जो पास हो सकते हैं एक दो नंबरों से, उनकी कॉपीज़ फिर से रीचेक करके कोशिश किया जाएगा। ऐसा नहीं है कि वो पास कर ही दी जाए, अगर लायक होगा कि एक दो अंक बढ़ाए जा सकते हैं तो वो कर दिया जाएगा, वो नंबर बढ़ाए जा सकेंगे। जो दूसरी बात सामने आई कि स्क्रूटनी कुछ कॉपियों की होनी रह गई थी, वो त्रुटि सामने आई जब लिस्टिंग की गई, जब परिणाम आया तो उसके साथ लगा हुआ था जो रिपोर्ट्स आती हैं, तो वो देख करके फिर से स्क्रूटनी होगी कुछ कॉपी की, तो थोड़ा सा लेट लग जाएगा, छः सात आठ दिन का। तो अगली जब भी ऐसी कोई खबर आएगी कि सब कुछ तैयार हो गया है, हालांकि ऐसा कभी हुआ नहीं था पहले इस तरह से परिणाम रुक गया हो मीटिंग कॉल होने के बाद भी, लेकिन जब भी अन्य सूचना मिलती है परीक्षा के संदर्भ में मैं ज़रूर दूंगा। सुबह वाली वीडियो हमारी देखना मत भूलिए, उसमें हम परीक्षा के बारे में और करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस डेली के जो होते हैं उस पर चर्चा करते हैं। काफ़ी जानकारी भरा वो वीडियो सुबह वाला रहता है, तो उसको देखना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज के। भारत में निम्नलिखित में से किस एक वन प्रारूप में महोगनी, सिनकोना, बांस एक प्रभावी वृक्ष स्पीसीज हैं जिनका प्रभाव है किस एक वन प्रारूप में? तो तो ये जो वन है महोगनी, सिनकोना, बांस, इन ये किस वन के प्रभावी स्पीसीज माने जाते हैं? उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन के। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन होता क्या है? ये वन उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं दोस्तों जहां तापमान वर्ष भर ऊंचा रहता है और वार्षिक वर्षा जो होती है 200 सेंटीमीटर से अधिक होती है। अर्थात वहां पर जल स्रोत भी होते हैं, वाष्पन भी होता है, वर्षा भी काफी मात्रा में होती है, 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है। ऐसे प्रकार के वनों को उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहा जाता है और यहीं पर ये महोगनी, सिनकोना, बांस ये आदि प्रभावी वृक्ष होते हैं।
भारत में अब सवाल उठता है कि उष्णकटिबंधीय जो सदाबहार वन है कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, अक्सर पूछ लेता है ऑप्शंस में। तो देखिए आपके पूर्वी भारत में पश्चिमी घाट के पर्वतों का जो पश्चिमी ढाल है, जहाँ पे वर्षा बहुत ज़्यादा होती है, वहाँ। इसके अलावा अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पश्चिमी ढाल पे ज़्यादा वर्षा होती है। पश्चिमी घाट का मतलब जो पूर्वी ढाल होता है वो वृष्टि छाया प्रदेश में आता है, वहाँ पे वर्षा नहीं होती है। तो वर्षा की ज़्यादातर मात्रा जो है वो पश्चिमी घाट के जो पर्वत का पश्चिमी ढाल है वहीं पर ज़्यादा होती है। इसके अलावा अंडमान निकोबार द्वीप समूह में भी उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं। तो इस वन के जो मुख्य वृक्ष होते हैं महोगनी, आबूनस, सिनकोना, रबर, बांस, बेंत, रोजवुड, ताड़, ये सब यहाँ पर पाए जाते हैं। वहीं उष्णकटिबंधीय जो पतझड़ वन है, ये इनका विकास उन क्षेत्रों में होता है जहाँ वार्षिक वर्षा 100 से 200 सेंटीमीटर के बीच होती है। इसे पतझड़ वन भी कहा जाता है या पर्णपाती वन या पतझड़ वन। पर्णपाती का जो तद्भव है वो क्या है, पतझड़ है। इसके मुख्य वृक्ष जो हैं पर्णपाती वन के, पतझड़ वन के, सागवान, साल, चंदन, शहतूत, महुआ, शीशम आदि हैं। तो ये सब महत्वपूर्ण है। तो कभी मान लीजिए आपको यूपी पीसीएस का एग्जाम दे रहे हैं या कोई अन्य एग्जाम दे रहे हैं, वहाँ स्टेटमेंट पूछ लिया जाए कि इन क्षेत्रों में वार्षिक वर्षा 100 से 200 सेंटीमीटर के बीच होती है, यहाँ पर सागौन, साल, चंदन, शहतूत, महुआ, शीशम आदि मुख्य वृक्ष पाए जाते हैं। ये अपेक्षया गर्म प्रदेश होते हैं। तो आप बताइए ये कौन से प्रदेश होंगे, तो उसमें तमाम दे देगा उष्णकटिबंधीय पतझड़ वन, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, शीतोष्ण वन, ज्वारी वनन, तो ये सब दे देगा। तो आप याद रखिएगा 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा, उष्णकटिबंध अर्थात पर्याप्त धूप हो मतलब गर्मी हो, और जो मुख्य वृक्ष हों सागौन, साल, चंदन, शहतूत, महुआ, शीशम आदि हों, तो ये क्या होगा, उष्णकटिबंधीय पतझड़ वन। ठीक इसी प्रकार जो हमने आपको सदाबहार वन के बारे में बताया। जो ज्वारी वन होते हैं, जो तीसरा आपको दिया है, ज्वारी वन क्या होते हैं, ज्वारी वनस्पति जो समुद्र तट होता है, निम्न डेल्टाई भागों में यह पाए जाते हैं, दलदली भागों में, इनको दलदली वनस्पति भी कहते हैं या मैंग्रोव वनस्पति भी इनको कहते हैं। यहाँ के जो मुख्य वृक्ष होते हैं नारियल, मैंग्रोव, सुंदरी, जैसे सुंदरी के नाम पे ही सुंदर वन पड़ा है पश्चिम बंगाल में, जो ब्रह्मा, ब्रह्मपुत्र और गंगा का डेल्टा है, सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरवन डेल्टा, वो सुंदरी वृक्ष के नाम पे ही पड़ा है। इसके अलावा ताड़, बेंत, बांस, ये सभी आते हैं ज्वारी वनस्पति में। इसके बाद उष्णकटिबंधीय शुष्क वन, ये उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहां वार्षिक वर्षा 50 से 60, 50 से 100 सेंटीमीटर के बीच होती है। इसके मुख्य वृक्ष जो होते हैं महुआ, बबूल, पलाश, तेंदू, खैर, बेर, बरगद, पीपल, ये सभी उष्णकटिबंधीय शुष्क वन क्षेत्रों में पाए जाते हैं। ठीक, अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत के पूर्वी तट के पर्वतों का उत्तर से दक्षिण सही क्रम क्या होगा? ये पूर्वी घाट के ये सभी पर्वत हैं, मलयगिरी, नल्ला मल्ला, जवादी और शिवराय। आपको बताना है उत्तर से दक्षिण सही क्रम क्या। ये भारत का मानचित्र है, ये है पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट। ये पश्चिमी घाट है, ये पूर्वी घाट है। नीलगिरी की पहाड़ियां पूर्वी और पश्चिमी घाट को दो भागों में विभाजित करती हैं, अर्थात बांटती हैं। तो यहाँ जो प्रश्न में पूछा गया है, सबसे पहले मलयगिरी सबसे ऊपर हो जाएगा। मलयगिरी दिया है, नल्ला मल्ला दिया है, जवादी और शिवराय। तो मलयगिरी ये उड़ीसा में है, ये सबसे उत्तर में हो जाएगा। उसके बाद उत्तर से दक्षिण के क्रम में आइए तो आपको ये नल्ला मल्ला मिल जाएगा, ये आंध्र प्रदेश में नल्ला मल्ला पहाड़ी है। फिर उसके बाद तमिलनाडु में आपको जवादी मिल जाएगा उसके दक्षिण में, और सबसे दक्षिण में शिवराय की पहाड़ियां मिल जाएंगी, ये भी तमिलनाडु में स्थित है, ये तमिलनाडु का मैदान है। ठीक है, इसका उत्तर जो हो जाएगा एक दो तीन चार, मलयगिरी, फिर नल्ला मल्ला, फिर जवादी और फिर शेवराय।
हैं। पहला प्रश्न है, तृतीय बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? देखिए, कुल चार बौद्ध संगीतियां हुई थी बुद्ध के मृत्यु के पश्चात, कुल चार बौद्ध संगीतियां हुई थी। पहली सप्तपर्णी गुफा राजगृह में हुई थी, दूसरी वैशाली में हुई थी, तीसरी पाटलिपुत्र और चौथी कुंडलवन या कश्मीर में स्थित है कुंडलवन, वहां पर हुई थी। तो इसको आप कोड द्वारा याद रख सकते हैं, रा वै पाकु, रा वै पाकु। राजगृह, वैशाली दूसरा, तीसरा पाटलिपुत्र और चौथा कुंडलवन में। जो राजगृह में हुई थी दोस्तों सप्तपर्णी गुफा में, वो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी। किसके शासनकाल में हुई थी पूछता है, तो हर्यक वंशी राजा अजातशत्रु के शासनकाल में हुई थी। इसकी अध्यक्षता दोस्तों महाकश्यप ने की थी। ठीक, पहले की महाकश्यप ने की थी। दूसरा रा वै, वै से वैशाली, वैशाली में हुई थी दूसरी तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में। ठीक चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में पहली हुई थी, सौ वर्ष बाद तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में यह वैशाली में होती है। शिशुनाग वंशी राजा कालाशोक के शासनकाल में यह संगीति होती है, जिसकी अध्यक्षता करते हैं सबाकामी। ठीक है ना, सबाकामी दूसरे बौद्ध संगीति की अध्यक्षता करते हैं। तीसरा पा पाटलिपुत्र दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में किसके शासनकाल होता, बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों यह, मौर्यवंशी राजा अशोक के शासनकाल में होता है दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में, और इसकी अध्यक्षता मोगली पुत्र तिस्स ने की थी। चौथा कुंडलवन कश्मीर में ईसा की प्रथम शताब्दी में लगभग हुआ था यह।
शासनकाल उस समय शासन था कुषाण वंश राजा कनिष्क का, जो एक प्रतापी राजा था, और इसकी अध्यक्षता वसुमित्र ने की थी। उपाध्यक्ष इसके अश्वघोष थे, तो इसलिए वसुमित्र और अश्वघोष दोनों का नाम आता है। तो आप याद रखिएगा कोर्ट से कहां कहां हुआ था, रा वय पाकु, किसके किसके शासनकाल में हुआ था, तो आजा काला अशोक कनिष्क। कैसे याद रखेंगे? आजा से अजातशत्रु, काला से कालाशोक, अशोक कनिष्क, ठीक इस ढंग से। किसकी अध्यक्षता में हुआ था, तो इसको भी आप क्रम याद रखिएगा, महासभा, महासभा मोगली अश्व, महासभा मोगली अश्व या वसु, ठीक। कैसे? महा से महाकश्यप, दूसरा सभा से सभाकामी, मोगली मोगली पुत्तिस, और चौथा वसुमित्र अश्वघोष। दोनों में से कोई भी पूछ सकता है। वसुमित्र अध्यक्षता किए थे इसकी, उपाध्यक्ष अश्वघोष थे। जब वसुमित्र उपस्थित नहीं होते तो अश्वघोष उसकी अध्यक्षता करते। तो कुल कुल ये चार हुए थे, महत्वपूर्ण है, इसलिए मैं इतना समय लगाया इसको बताने में, सारी बातें इसकी हो गई हैं। चलिए जो बाकी फैक्ट्स रहेंगे वो धीरे धीरे इस प्रोग्राम में हम जोड़ते जाएंगे। अगला है, संविधान सभा के अल्पसंख्यक उप समिति के अध्यक्ष थे। कई समितियां बनी थी संविधान सभा की, ठीक है, जिनमें कुल कुछ उप समितियां भी बनी थी, समितियों की सहायता के लिए उप समितियां भी बनी थी, जिसमें प्रमुख थे प्रारूप समितियां, जिसमें सात सदस्य थे अध्यक्ष समेत, जिसकी अध्यक्षता किसने की थी? भीमराव अंबेडकर ने। सातों सदस्यों का नाम आप याद रखिएगा, दो उसमें से बदले भी थे। एक थी प्रांतीय संविधान समिति, उसकी अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था, प्रांतीय संविधान समिति। एक राष्ट्रध्वज संबंधी तदर्थ समिति थी, जिसकी अध्यक्षता डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने किया था। राष्ट्रध्वज राष्ट्रपति से याद रखिएगा, राष्ट्रध्वज राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संघ संविधान समिति जवाहरलाल नेहरू, प्रांतीय संविधान समिति सरदार वल्लभ भाई पटेल और संघ संविधान समिति याद रखिएगा जवाहरलाल नेहरू। राज्यों के लिए एक समिति बनी थी दोस्तों, उसकी भी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी। इसके बाद मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यकों संबंधी परामर्श समिति थी, जिसकी अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल ने की थी। अब यहां पे देखिए पूछ रहा है अल्पसंख्यक उप समिति, यहां पे उप समिति है, हम समिति क्या बता रहे हैं? जो मौलिक अधिकारों संबंधी और अल्पसंख्यकों संबंधी परामर्श समिति थी, उसके अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। लेकिन याद रखिएगा इस मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यकों संबंधी परामर्श समिति के दो उप समितियां थीं। एक मौलिक अधिकार उप समिति थी जिसकी अध्यक्षता उप जेबी कृपलानी ने की थी। आचार्य जेबी कृपलानी ने मौलिक अधिकार उप समिति की अध्यक्षता की थी। वहीं अल्पसंख्यक उपसमिति जो थी, इसकी एक उपसमिति, उसकी अध्यक्षता हरिश्चंद्र एच सी मुखर्जी ने की थी। तो यहाँ पर पूछ रहा है ना, अल्पसंख्यक उपसमिति के अध्यक्ष कौन थे? तो एच सी मुखर्जी थे, ये आपको याद रखना है। आगे, निम्न में से सही सुमेलित नहीं है। अब ये देखिए, अठारह सत्तावन की क्रांति संबंधित ये सभी लोग हैं, कहां कहां पर ये क्रांति का नेतृत्व कर रहे थे, दिया है आपको पहचानना है। असत्य कथन अर्थात सुमेलित कौन सा नहीं है। तो एक बार मैं बोल दे रहा हूं, आप चाहे तो नोट कर लीजिए, चाहे तो सुनकर याद कर लीजिए। लखनऊ बहुत महत्वपूर्ण है, बेगम हजरत महल। बरेली में खान बहादुर ने, इलाहाबाद में लियाकत अली ने, कानपुर में दो नाम मशहूर हैं, नाना साहब और अजीमुल्ला खां। नाना साहब और अजीमुल्ला खां। फैजाबाद या अवध के क्षेत्र में मौलवी अहमदुल्ला शाह। जगदीशपुर बिहार में बाबू कुंवर सिंह। असम में दीवान मनीराम दत्त और झांसी में रानी लक्ष्मीबाई। तो आप देख रहे हैं खान बहादुर बरेली में सही है, अजीमुल्ला खां कानपुर सही है, अहमदुल्ला शाह इलाहाबाद नहीं, ये गलत है। अहमदुल्ला शाह फैजाबाद और अवध के क्षेत्र में इन्होंने नेतृत्व किया था, और दीवान मनीरा, मनीराम दत्त असम, ये सही है। तो केवल सी ये मैच नहीं कर रहा है, बाकी तीनों मैच कर रहे हैं। आपको याद रखना है अजीमुल्ला और अहमदुल्ला में आप भेद करिएगा, ठीक है, अंतर करिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। अजीमुल्ला कानपुर, अहमदुल्ला फैजाबाद, ठीक। पूरब व स्पश कौन थे? पूरब व स्पश कौन थे? गुप्तकालीन राजस्व थे या वैदिक युगीन गुप्तचर थे, वैदिक कालीन आभूषण थे, उनके नाम है, या गुप्तकालीन प्रांत। तो पूरब व स्पश ये वैदिक काल के शब्द हैं जो गुप्तचरी के लिए प्रयोग में आते थे। पूरब दुर्गपति को कहता, कह, कहा जाता था, जो दुर्गपति थे उनको पूरब कहा जाता था। स्पष्ट जो साधारण जनता के मध्य रह करके जानकारी जुटाते थे उनको स्पष्ट कहा जाता था। तो पूरब व स्पष्ट ये वैदिक युगीन गुप्तचर व्यवस्था के दो शब्द हैं, दो नाम हैं, ठीक है, पूरब व स्पष्ट। अब सही मिलान करने को है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना। देखिए इससे संबंधित एक वीडियो जो मेरा इसके पहले तीसरे नंबर का शायद वह वीडियो है, उसमें हमने समस्त जितने भी पत्र पत्रिकाएं, संस्था संस्थान, क्रांति, दुनिया भर की जितनी भी चीजें पूछती है एग्जाम में, सब हमने उसी वीडियो में दे दिया। तो उस वीडियो को आप अवश्य देखिएगा, इसी सीरीज का एक भाग है वह, और बहुत महत्वपूर्ण है। उससे आपके परीक्षा में कम से कम 10 से 15 प्रश्न इजीली आ ही जाते हैं, तो उसको आप अवश्य देखिएगा।
यहां पर मिलान करना है आपको। श्याम जी कृष्ण वर्मा की जो रचना थी वो इंडियन सोशोलॉजिस्ट नामक पत्रिका निकालते थे। भीकाजी कामा, मैडम भीकाजी कामा, इनकी द तलवार सही है। एनी बेसेंट कॉमनवेल, इन्होंने होम रूल लीग आंदोलन चलाया था, उसी समय कॉमनवेल नामक पत्रिका चलाती थी। और अरविंद घोष का वंदे मातरम आप लोगों को पता ही है, हमने चर्चा भी की है वंदे मातरम, ठीक है। तो सही उत्तर जो होगा आपका श्याम जी कृष्ण वर्मा तीन, तो अपने आप पहला ही सही हो जा रहा है, थ्री टू फोर वन, एक मैच हो जाता है तो सभी अपने आप मैच हो जाते हैं, बाकी किसी में तीन तो है नहीं। तो three two four one A इसका उत्तर है। भारत में ब्रिटेन के सभी संवैधानिक प्रयोगों में सबसे कम समय तक कौन सा चला था? बहुत टेक्निकल प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है। भारत में ब्रिटेन के जितने भी संवैधानिक प्रयोग हुए, जो सुधार वो करते थे, उसमें तमाम तरह के एक्ट्स आए, उसके पहले चार्टर आता था, उन सभी में सबसे कम समय तक कौन सा चला? यहां सभी पूछ रहा है, निम्नलिखित नहीं पूछ रहा है, सभी, अर्थात सभी में सबसे कम समय तक चलने वाला कौन सा अधिनियम रहा? तो 1909 का मिंटो मार्ले सुधार एक्ट जो है ये सबसे कम समय तक विद्यमान रहा, ठीक ना, सबसे कम समय तक 1909 का जो था, जिसको, जिसमें सांप्रदायिक विभाजन की भी नींव रखी मिंटो ने, ठीक। बांटो और राज करो की नीति का जो प्रयोग था इस अधिनियम के द्वारा किया गया था। यह भी पूछा जाता है, मिंटो को, लॉर्ड मिंटो को इसका प्रयोग करने वाला भी कहा जाता है। सबसे पहले उसने प्रयोग किया तो 1909 का मिंटो मार्ले सुधार एक्ट, सी इसका उत्तर है। यह भी एक फैक्चुअल प्रश्न है। कांग्रेस के निम्नलिखित नेताओं में से कौन एक कैबिनेट मिशन योजना के पक्ष में पूरी तरह से था? हम एक वीडियो में योजनाओं संबंधित जो कैबिनेट मिशन था, ठीक है, इसके अलावा पिट्स, जो क्रिप्स मिशन आया, वेवेल प्लान, ये सब पे हम एक वीडियो में एक प्रश्न में उसको डिजाइन इस तरह से करेंगे कि सारी चर्चा एक ही प्रश्न में हो जाएगी, जिस तरह से अभी तक मैं करता आया हूं। तो इसलिए यहां पर सिर्फ फैक्ट बता देता हूं। उस एक वीडियो में मैं सारी चीजें, किसने क्या कहा, कौन-कौन समर्थन में था, कौन-कौन विरोध में था, कब वो योजना आई, कितनी सफल हुई, ठीक है, क्या-क्या बातें थी उसमें, सब उसमें हम बताएंगे आपको। फिलहाल इसका जो आंसर है दोस्तों सरदार पटेल है। सरदार वल्लभ भाई पटेल जो थे वो कैबिनेट मिशन योजना के पक्ष में पूरी तरह से थे, ठीक है ना। बाकी सब में कुछ ना कुछ टिप्पणियां की, कुछ ना कुछ, अ, उसमें कमियां निकाली, कुछ, कुछ ना कुछ आलोचनाएं की, लेकिन सरदार वल्लभ भाई पटेल इसके पक्ष में पूरी तरह से थे, इसका पूरा समर्थन इन्होंने किया था।
अवनींद्र नाथ टैगोर के बनाए चित्रों को वर्गीकृत किया गया है। अगला अवीन अवनींद्र नाथ टैगोर के बनाए चित्रों को वर्गीकृत किया गया है यथार्थवादी, समाजवादी, पुनर्जीवनवादी या प्रभाववादी। तो इन, इनको जो है वर्गीकृत आप पुनर्जीवनवादी में कर सकते हैं। हालांकि यूरोपीय प्रभाव इनकी कला में देखा जाता था, लेकिन ये जो चित्र बनाते थे वो प्राचीन जो भारतीय संस्कृति संबंधित थे, जो मौलिक चीजें थी, प्राचीन जो भारतीय चित्रकला थी, उसकी जो भावपूर्ण और आंतरिक शैली थी, उसी को इन्होंने कैनवास पे उतारा। उसी से संबंधित चीजें जैसे कि कृष्ण लीला का चित्रण किया इन्होंने, शाहजहां का ताज को देखते हुए किसी की तस्वीर इन्होंने बनाई थी, बहुत सुंदर। बुद्ध एवं सुजाता की तस्वीर बनाई, कमल के पत्ते पर जो है भगवान को इन्होंने जो है दर्शाया। इसके अलावा वन से संबंधित जो प्राचीन आप देख सकते हैं तमाम तरह की कलाओं, भारतीय कला शैलियों में, तो इनके अंदर भी वही चीज, लेकिन यूरोपीय शैली थी, आधुनिक शैली थी। फिलहाल चित्रों को वर्गीकृत आप पुनर्जीवनवादी में कर सकते हैं। तो ए सी इसका उत्तर है, पुनर्जीवनवादी। अगला है अठारह सौ सड़सठ अड़सठ में भारत में प्रति व्यक्ति आय बीस रुपए थी, यह सर्वप्रथम अभिनिश्चित किया किसने? तो दोस्तों दादा भाई नौरोजी ने। आपको पता है कि धन के निकासन का, निष्कासन का सिद्धांत, ड्रेन थ्योरी ऑफ वेल्थ का सिद्धांत इन्होंने अपनी पुस्तक the poverty and un British rule in India, पूछता भी है the poverty and un British rule in India, ये आ, किसने लिखी थी पुस्तक? तो दादा भाई नौरोजी ने। इसमें उन्होंने धन के निष्कासन का सिद्धांत दिया था, ड्रेन थ्योरी ऑफ वेल्थ दी थी, जिसके अनुसार इनका कहने का मतलब था कि ब्रिटेन यहाँ का जो धन प्रयोग करता है अपने प्रशासन में, अन्य चीजों में, पूंजी निर्माण में, वह यहाँ से जो लाभ ले जाता है, तमाम तरह के लाभ ले जाता है। उन्होंने बताया भी, पॉइंट्स में विभाजित किया कि ये ये लाभ ब्रिटेन यहां से ले जाता है, लेकिन उस लाभ के बदले में भारतीयों को कुछ प्राप्त नहीं होता, उल्टा उन्हीं से, उन्हीं पर कर लगाया जाता है, उनको लाभ देने के बजाय उन्हीं पर कर लगाया जाता है। तो इसी को इन्होंने धन के निष्कासन का डेन थ्योरी ऑफ वेल्थ नाम दिया था। हम आपको इसके बारे में विस्तार से बताएंगे। तो उसी के अंतर्गत इन्होंने भारत की प्रति व्यक्ति आय सर्वप्रथम निश्चित की, जो कितनी थी? बीस रुपए प्रति व्यक्ति थी, ठीक है ना, अठारह सौ सड़सठ अड़सठ में।